ओन्लाइन सट्टे की लटका शिकार हुए युवक ने मा की डाट पर फासी लगा कर अपनी जान गवादी बेटे की मौत के बाद मा भी सदमा बरदाश ना कर सकी ततपचात मा की भी मृत्तियू हो गई प्लोट नमबर 101 चापर लोक बिल्डिंग चापर नगर चौक गार्डन के बाजू रहने वाले वागवानी परिवार में दुखो का पहार तूट पड़ा है इस घर से एक ही साथ मा बेटे की अर्थी उठी है प्राप्त जानकारी के अनुसार मृत्तक युवक खिते नरेश व परजे के बीच घर पर पहुँचा घर देर से आने के कारण उसे उसकी मा दिव्या नरीश वागवानी उम्र 51 वर्ष ने उसे डाट दिया अगले दिन रविवार को घर के सभी लोग आशिरवाद नगर में किसी रिष्टेदार की यहां शादी के लिए गये बस इसी दोरान खितेन ने घर के किचन में दुपट्टे से फासी लगा कर आत्महत्या कर लिए जब घरवाले शाम को वापस आये तो देखा कि उनका बेटा फासी के फंदे पर जूल रहा था उसे तदकाल शेहर के नियुरौन अस्पिताल ली जाये गया जहां डॉक्टर उने उसे मृत घ लगणज पुलिस को घटना के जानकारी मिलने के बाद पुलिस ने आकस्मिक मृत्यों का मामला दर्ज कर जाच शुरू कर दी है अब मा की मौत सदमे से हुई है या उन्होंने खुद भी मानसिक तनाव में आत्महत्या की इस एंगल से भी पुलिस जाच कर रही है साथी पत चला है कि मृत्तक यूवक का मूबाइल फोन पिछले दो-चार दिनों से उसके पास नहीं है अब इसके पीछे यह भी कयास लगाया जा रहे है कि कहीं मृत्तक यूवक ने फोन गिर्वी तो नहीं रखा क्या उसे पैसे के लिए कोई कर्सदार परिशान कर रहा था या कहीं उसे कोई जान लेने के धमके तो नहीं दे रहा था इन तमाम सवालों के जवाब पुलिस तलाश कर रही है जवाब अधर संसा अंसे था में ते शां दो मृबाईल चामें डेटा आव गरे कर रहा था ते था मते आत्माटे चे नेमके कारण हें समोरील तेन्च अधून नहींद सब्सक्राप्स वा हुएं या दुष्टें तोडी माईती सांगित लिया हमाला विशेश्कुरुनामी तेंचे मोबाईल चे डेटा रिकावर करने चा प्रत्ना था ते घर चे सांग देत की दोन दिवसा पसुन मोबाईल तेंचे करना होता तर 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 इन्बिसेन न्यूस के लिए कलेश भरद्वाज के साथ माहिन पठान की रिपोर्ट